क्या वाकई सल्मान खान पर चल रहे कोड़ केसस ने उन्हें शादी से रोक रखा है? यहाँ पर किस की शादी किस के हाथ में थी? क्या सच में सल्मान खान को शादी के लिए नहीं मिल रही है एक अच्छी लड़की? या फिर बीवी तलाशने के मामले में उपर वाले की मर्जी के आगे हार मान चुके हैं सल्मान लेकिन सोर्जस की माने तो सल्मान ने अपनी दुलहन ढूनना बंद नहीं किया है फिर सल्मान पर मरने वाली लड़कियों की भी कोई कमी नहीं है ऐसे में सल्मान के अब तक शादी ना करने की जो वज़ा इस बार सामने आई है उस रीजन के आगे सल्मान की गिनाई गई बाकी सारी वज़ें छोटी साबित हो जाएंगी तो अब बता ही दिया जाए सल्मान की शादी से जुड़ा वो सबसे ज्यादा हैरान करने वाला खुला सा रिपटेटली सल्मान को उनकी पसंद की लड़की मिल ही नहीं रही है बॉलिवुड का सबसे हॉट बैचलर अब तक सिर्फ इसलिए कोवारा है क्योंकि उसकी ड्रीम गर्ल की तलाश अब तक पूरी नहीं हुई एक घरेलू लड़की की तलाश के कारण सल्मान खान की रिलेशन्शिप्स की कश्ती हमेशा वहां जाकर डूपती है जहां पानी कम होता है उपर वाले की मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता तो बीवी कहां से आये हैं सल्मान की शादी की ताल भले ही अभी तक ना गली हो पर आप्शन्स की भरमार के बारे में अर्बाद खान पहले ही पता चुके हैं कि किस तरह लड़कियां सल्मान के आसपास मंडराती हैं सल्मान खान को तो दूर रखना पड़ता है लड़कियों को जैसे मच्चरों को फलिट से दूर रखते हैं वैसे उनके पास पता नहीं क्या चीज़े दूर रखने की लेकिन शादी के अंगिनत आफर्स के बावजूद सल्मान खान शादी से दूर हैं पिछले दूनों सल्मान की तरफ से यहां तक सुनने में आया कि उन्होंने अपनी एक्स गल्फिंट से शादी के नाम पर काफी दूरी बना ली है सल्मान खान के घर गणपती सेलिबरेशन में उसकी जलक भी मिली थी जब सल्मान के कट्रीना को इग्नोर तक करने की खबरें आई थी यानि वजह साफ है कि सल्मान खान लाइफ में अब उस स्टेज पर पहुँच गए हैं जहां उन्हें शादी के लिए एक ऐसी लड़की चाहिए जो फिल्म इंडस्ट्री से कोई कनेक्शन ना रखती हो यानि अगर सोर्चस के जरिये आई ये खबर सही है तो सीधी साधी घरेलू लड़की की तलाश ने सल्मान खान को अब तक दूलहा बनने से रोक रखा है और सल्मान की गिनाई बाकी वजहें तो सिर्फ कहने सुनने के लिए हैं ये मेरे हाथ में जोड़ी है कि उसके लिए पार्टनर गी होना चाहिए यहाँ पर किसकी शादी किसके हाथ में थी ऊपर वाले की मर्जी के बना पत्ता नहीं हिलता तो बीवी कहां से आये हैं